नमस्कार दोस्तों मैं अंकित बादले भी स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल में अक्सर अपनी बयान बाजी को लेकर विवादों में रहने वाले बॉल्यूड प्लेबेक सेंगर अबजीत एक बार फिर एक बयान को लेकर चर्चा का विशाय बने हुए हैं यह बात किसी से चुपी नहीं है कि अवजीत अक्सर बॉल्यूड के दवंग खान यानी सल्मान खान पर हमला बोलते नजर आ ही जाते हैं हाल ही में अबजीत ने सल्मान खान को अपनी आवाज देने पर एक बयान दिया है जिस पर सल्मान खान के फैंस काफी नाराज नजर आ रहे हैं और मामला खिछता हुआ नजर आ रहा है जैसा कि आप सब जानते ही हैं अबजीत ने सलमान खान के लिए ज़्यादा गाने तो नहीं गाये हैं लेकिन जितने भी गाने गाये हैं उनमें से लगवख सभी सौंग्स पॉपिलर हैं चाहे वाई बीवी नमबर वन का चुनरी चुनरी हो या फिर चल मेरे भाई का चोरी चोरी सपनों में आता है कोई और इन गानों के अलावा भी बागी फिल्म के गाने चांदनी रात है एक चंचल सोख हसीना या फिर जुड़मा फिल्म का गाना टन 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 टारा हो आईए अब आपको बताते हैं कि पूरा मामला क्या है दरसल सिंगर अबजीत भटाचार ने अपने इंटर्विव में सल्मान खान के गानों को लेकर बात करते हुए बताया कि जुड़मा फिल्म का गाना टन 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 टारा जब वो यह गाना रिकॉर्ड कर रहे थे तब उन्हें पता ही नहीं था कि वह यह गाना सल्मान खान के लिए गा रहे हैं अब जीत ने बताया जब उन्हें गाने के लिए बुलाया गया तो उन्हें पता था कि ये डेविड धवन की फिल्म है और जाहिर है कि डेविड धवन की फिल्म है तो हीरो गोविंदा ही होंगे तो मैंने यह पूरा गाना गोविंदा को ध्यान में रखकर गाया था आगे अबजीत ने बड़ी ही बेरुखी से बताया कि यह गाना मेरे लिए कभी भी एक महान गीत नहीं था ये तो बस एक instrument था और मैंने इसे गाया है तो इसमें मेरा नाम आता है उन्होंने कहा कि मेरा वो गाना है इसलिए हिट नहीं है वो तो पहले से ही हिट था अभजीत ने बताया कि मेरे गाय हुए बहुत गाने हिट हुए हैं लेकन जरूरी नहीं कि वो फिल्म भी हिट हुई हो अभजीत ने बताया कि उन्होंने वो गाना गोविंदा के लिए गाया था सल्मान खान के लिए नहीं उस गाने में उन्होंने पूरे एलिमेंट गोविंदा वाले ही डाले थे लेकिन उन्हें किसी ने बताया ही नहीं कि फिल्म में गोविंदा नहीं है और फिल्म में सलमान खान को लिया जा चुका है और इसके बाद जब उन्होंने उस पिक्चर में सलमान खान को देखा तो वह काफी निराश भी हो गए थे आगे अब जीद ने बताया कि जबसे वो डेविड धवन बना है तब से उसने गोविंदा को छोड़कर किसी के साथ काम ही नहीं किया और मुझे किसी ने भी नहीं बताया कि इस फिल्म में सलमान खान है सबको पता है कि पिक्चर बन रही है और इसमें सलमान खान है लेकिन यकीन मानिये मुझे पता नहीं था कि इस पिक्चर में गोविंदा नहीं बलकि सलमान खान है उन्होंने आगे बताया कि यह गाना जिस तरह से गाया गया वो भाव और अभिनाय गाने में कहीं नहीं दिखाया गया गाने को बहुत ही अलग तरीके से पेश किया गया जो की बहुत निराशा जनक था आपको बता दें कि सल्मान खान के साथ अबजीद भटाचारी की लड़ाई काफी समय से सुर्खियों में है और वह सल्मान खान के किलाफ कुछ ना कुछ बोलते नजर आही जाते हैं जो की आपको इस पुराने इंटर्व्यू की एक किलिप देखकर समझ में आ जाएगा तो दोस्तो इस बारे में आपका क्या कहना है या कमेंट करके हमें बताएं जल्दी ही मिलती हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद